loan बंद होने के बाद ये काम जरूर कर लेना बरना आप जिन्दिगी में कभी भी loan नहीं ले पाएंगे पहला loan बंद होने के बाद bank से no objection certificate यानी NOC जरूर ले NOC loan बंद होने का प्रूब होता है बरना आपको legal notice मिल सकता है जिसमें लिखा हो लोन बंद होने के बाद आपका लोन बैलन्स जीरो हो चुका है इंडिया में बहुत सारे केसिस ओन गोइंग हैं जहाँ पे लोग लोन पे करने के बाद भी कोड कचेरी के चक्कर लगा रहे हैं बेकाज उनके पास कोई प्रूप नहीं था तो इस रील को सभी के साथ सेर कर दो एंड मुझे फॉलो कर लो लोन बंद होने के बाद ये काम जरूर कर लेना वरना आप जिंदिगी में कभी भी लोन नहीं ले पाएंगे पहला लोन बंद होने के बाद बैंक से no objection certificate यानी NOC जरूर ले NOC लोन बंद होने का proof होता है बरना आपको legal notice मिल सकता है second statement of account जरूर लेना जिसमें लिखा हो लोन बंद होने के बाद आपका loan balance zero हो चुका है इंडिया में बहुत सारे cases ongoing हैं जहां पहें लोग loan pay करने के बाद भी कोट कचेरी के चक्कर लगा रहे है विकॉज उनके पास कोई proof नहीं था तो इस reel को सभी के साथ share कर दो और मुझे follow कर लो